हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे SP cook पे। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी chicken bhuna, यानी ये पपकिन और चिकन में बनता है, इसे यहाँ पे chicken bhuna बोलते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैंने 250 ग्राम चिकन लिया है और थोड़ा सा पपकिन को कट करके मैंने लिया है। इसके लिए एक बड़ी साइज़ की प्याज को चॉप करके और दो हरी मिर्ची कट करके ली हूँ और एक प्याज को मैंने ऐसे बड़े बड़े पीस पे कट किया है। और हल्का सा मैं इसमें टमाटर ऐड करूँगी, ज़्यादा नहीं। सबसे पहले मैं पपकिन को थोड़ा सा ग्राइंड कर लूँगी, ताकि ये सबसे पहले मैं इसे ग्राइंड कर लूँगी। आप थोड़ा सा ग्राइंड कर लीजिएगा तो इससे अच्छा होता है, chicken bhuna बनता है। तो चलिए फिर ये ग्राइंड हो गया। अभी हम तैयारी करते हैं खाना बनाने की। और सबसे पहले मैं यहाँ पे पैन बिठाई हूँ और उसमें थोड़ा सा ऑयल मैंने डाला है और ऑयल में मैं तेज़पत्ता और थोड़ा सा जो मेन का सीड्स जो बोलते हैं जीरा, उसको डाल लूँगी और फिर हल्का सा इसे एक दो सेकंड पकने दूँगी। और फिर मैंने जो चॉप किया हुआ ओनियन और कट किया हुआ हरी मिर्ची रखा है उसे ऐड कर लूँगी और फिर उसे मैं एक से दो मिनट तक पकाऊंगी। जब थोड़ा सा गोल्डन कलर इसमें आने लगे तब मैं इसमें अलग मसाला ऐड करूँगी। देखिए थोड़ा थोड़ा ये गोल्डन होने लगा है। अभी मैं इसमें गार्लिक जिंजर का पेस्ट ऐड करूँगी। टू टू दो से ढाई टेबल स्पून, मेरा छोटा स्पून है इसलिए मैं दो से ढाई कर रही हूँ। हल्का सा पानी दूँगी, ज़्यादा नहीं दोस्तों, ताकि मसाला नीचे लगे ना। <clears throat> और फिर इसमें मैं सारा मसाला ऐड करूँगी, जैसे कि चिली पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, धनिया का पाउडर, कोरिएंडर और जीरा पाउडर, नमक और टर्मरिक जैसे कि हल्दी का पाउडर, ये सारा इसमें ऐड कर लूँगी। थोड़ा सा इसमें पानी देकर फिर इसे बनाऊंगी। और दोस्तों आप याद रखिएगा, अच्छे से मसाला भुनना चाहिए, तभी आपका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और दोस्तों पे लाइक शेयर करना अपने दोस्तों पे। तो चलिए फिर इसे थोड़ा सा भुनने देते हैं, जैसे फ्राई करने, जब तक मसाला से ऑयल ना छूटने लगे तब तक हमें इसे फ्राई करना है। अभी टमाटर ऐड कर दूंगी और टमाटर को मसाला के साथ फ्राई करने दूंगी। और दोस्तों इसको ढककर पाँच मिनट तक ऐसे फ्राई करती हूँ। देखिए कितनी अच्छी तरीके से मेरा मसाला फ्राई हो गया है।
देखिए कितने अच्छे से मसाला भुन गया है और अभी मैं इसमें पपकिन ऐड कर लूँगी जो मैंने ग्राइंड करके रखा हुआ था। आप देख सकते हैं इसी तरीके से आप ग्राइंड करना, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा हो तो चलेगा लेकिन थोड़ा ज़्यादा मतलब इस टाइप का होना चाहिए आपका ग्राइंड। और फिर मैं इसे अच्छे से मसाला में मिक्स कर लूँगी, थोड़ा सा ढककर चढ़ा पकाऊँगी। देखिए, और इसमें अभी मैं चिकन भी ऐड कर लेती हूँ। थोड़ा सा ये पक गया है, फिर चिकन ऐड कर लेती हूँ। चिकन को अच्छी तरीके से मसाला के साथ मिला मिशा मिक्स कर लूँगी। और फिर मैंने जो कट करके प्याज रखा था बड़े पीस में, उसको ऐड कर लूँगी और उसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी और ढक कर दो से पाँच मिनट तक छोड़ दूँ ताकि इससे चिकन से हमारा जो पानी निकलता है ना, वो देखिए पानी थोड़ा सा निकल आया है। और इसमें ही इसको मैं पकाऊँगी, थोड़ा सा अच्छे से बनाऊँगी जब तक ये जो पानी आया है वो आ, मतलब पूरे तरीके से ऑब्जर्व ना हो जाए। और अभी मैंने और हाफ टमाटर बड़ा पीस में रखी थी, उसको डालती हूँ ताकि थोड़ा सा अच्छा लगे दिखने में भी और खाने में भी। देखिए कितनी अच्छे तरीके से <laughs> बन रहा है माशाल्लाह, बहुत अच्छा से मैंने बनाया है। आप इसे ज़रूर घर पे ट्राई करना। और अभी मैं इसमें भुन गया है तो पानी देती हूँ, क्योंकि मैं जो कटोरे पे एक कटोरा दिए, ज़्यादा नहीं, क्योंकि मुझे chicken bhuna बनाना है और इसमें पूरा सा ग्रेवी होना चाहिए, ज़्यादा पानी नहीं। देखिए दस मिनट तक मैं इसे पका लूँगी ढककर। अभी दस मिनट हो गया है और कितनी अच्छी से बन गया है अभी मेरा। अभी मेरा chicken bhuna रेडी हो गया है और इसमें मैं आखिरी में एक टच दूँगी जो होता है हमारा धनिया का पत्ता, इसे कट करके रखी थी तो इसको ऐड कर लूँगी। और अभी ये इसमें रेडी हो गया है। अभी आपको मैं सर्व करके दिखाती हूँ। ऊपर से थोड़ा सा मैं कस्तूरी का मेथी भी ऐड की हूँ, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं या नहीं भी। अभी ये रेडी हो गया है तो चलिए फिर मैं आपको सर्व करती दिखाती हूँ कैसे कितना अच्छे से बना है। तो दोस्तों मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करना, कमेंट करना मत भूलिएगा। कमेंट करके बताना आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना और बेल आइकन ज़रूर दबाना ताकि मेरा वीडियो आप तक पहुंच सके।